हेलो दोस्तों S.k mobile work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास वीवो वी पंद्रह प्रो दोस्तों मोबाइल रिपेयर होने के लिए आया और इसके अंदर दोस्तों जैसे हम चार्जिंग पे लगा रहे हैं, इसके अंदर टेम्परेचर टू लो लिखा आ रहा है, ठीक है, टेम्परेचर टू लो हो रहा है और ना ही दोस्तों फ़ोन ही ऑन हो रहा है और ना ही ये चार्ज हो रहा है। तो दोस्तों देखेंगे ये प्रॉब्लम है कहाँ पे, कैसे प्रॉब्लम है, पूरा कंप्लीट दिखाएंगे। देखिए हमने चार्जिंग पे लगा दिया, चार्जिंग का सिंबल आया और ये आ चुका है लिखा हुआ, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है phone temperature too low, contact to service centre, कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, चार्जिंग स्टॉप इट, ठीक है ना, हाँ ये लिखा है कंप्लीट। अब देखिए ऐसा ही हम दूसरा मोबाइल यहाँ पे चार्जिंग पे लगा के दिखाते हैं आपको, बिल्कुल ये देख सकते हैं ऊपर चार्जिंग चल चुकी है, ठीक है। तो चार्जर का ये इश्यू नहीं है दोस्तों, क्योंकि चार्जर कस्टमर ने कई सारे बदल के देख चुका है। देखिए हमने फिर से चार्जिंग पे लगाया और इसके अंदर वही प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों जो हमारा इसमें एरर कोड है वो कहाँ पर है और कैसे आपको डायग्नोसिस करना है, मतलब आपको कैसे रिपेयर करना है, चलिए दोस्तों आपको कम्प्लीटली रिपेयर करके दिखाएंगे और ओके करके दिखाएंगे। Phone temperature too low, charging stop it, ठीक है, ये प्रॉब्लम इसके अंदर आ रही है। वीवो वी पंद्रह प्रो है, इसमें काफ़ी सारे मॉडल होते हैं, वीवो वी पंद्रह प्रो हुआ, पंद्रह हुआ, वी पंद्रह, काफ़ी सारे मॉडल जिनमें ऐसी प्रॉब्लम आती है। आपको आ, मतलब जो प्रोसेस है वो सेम करना है। तो सबसे पहले यहाँ से खोल लेते हैं। देखिए कस्टमर दिखा के लाया, उन्होंने ज़्यादा खर्चा बता दिया था इनको, उन्होंने खर्चा बताया था इसको करीब करीब दो से बाईस सौ रुपये के आसपास, दो हज़ार बाईस सौ। तो हम इसे सस्ते में ही करेंगे। चलिए दोस्तों करते हैं। यहाँ से हमने इसका बैक कवर जो है ढक्कन वो खोल दिया है, आप देख सकते हैं। फ़ोन पहले भी खुला हुआ है, चलिए कोई बात नहीं है। तो सबसे पहले जब दोस्तों ऐसी प्रॉब्लम आती है हमें क्या करना है, जो हमारी सब पीसीबी होती है, जैसे चार्जिंग पीसीबी बोलते हैं, चार्जिंग जहाँ पे जैक लगता है उस वाली पीसीबी को यहाँ से पेच खोल के निकालना होगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से पेच खोल के निकालते हैं। और हमें सबसे पहले ऐसी कंडीशन में चार्जिंग जैक को देखना है कि वो गलगुला तो नहीं रहा या उसकी पिन तो नहीं फट रही कोई बैक साइड से, या उसमें कोई जुगाड़बाजी तो नहीं करा, कि सबसे पहले हमें ये चीज़ देखनी है, ठीक है। तो नीचे तो मुझे सब कुछ नया सा लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं लग रही, साफ सा लग रहा है, कोई दिक्कत समस्या मुझे ऐसी नहीं लग रही है, ठीक है ना। जैसे खोलने के बाद लग जाता है भाई, अलग ही लग जाता है कि नीचे से छेड़ा छाड़ी ज़्यादा नहीं हुई हुई है। तो चलिए दोस्तों इसका पत्ता एक बार जो है ना बाहर निकाल के देख लेते हैं, जो चार्जिंग का जो ये सिस्टम है ये पूरा पूरा बाहर निकाल के देखते हैं कि कंडीशन क्या है इसके अंदर, ठीक है ना। तो यहाँ से हम दोस्तों इसका जो है चार्ज ये वाला पत्ता आराम से निकालें, क्योंकि दोस्तों इसमें फिंगरप्रिंट, मेन चार्जिंग, डिस्प्ले और डिस्प्ले का ऊपर का कनेक्टर, नीचे का, और सिम ट्रे, माइक, जैक, सारा कुछ धंधा इसी के अंदर होता है दोस्तों। बहुत ज़्यादा ये वाली बोर्ड जो बहुत रिस्की होता है इस पर काम करना। तो देख सकते हैं दोस्तों जो जैक है वो बिल्कुल साफ़ है, देख सकते हैं अंदर से बिल्कुल साफ़ है, बाहर से साफ़ है। तो इस पीसीबी का हमारा ये कोई भी फेलियर फॉल्ट नहीं है। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल इसको एक तरफ रखेंगे, अभी कुछ चीज़ें टेस्ट करनी है, उसके बाद इस पीसीबी पे काम करेंगे। तो पहले हम ऊपर का सेक्शन को भी खोल लेते हैं। तो हमें अब दोस्तों जो दूसरी प्रक्रिया करनी है, मतलब दूसरा जो स्टेप करना है वो क्या करना है, चलिए आपको बताते हैं। दूसरे स्टेप में आपको ये देखना है कि बैटरी का कनेक्टर तो नहीं हट रहा है, ठीक है ना। तो बैटरी के कनेक्टर को चेक करेंगे दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ऐसा हो जाता है बैटरी कनेक्टर हट गया या कट गया या किसी वजह से दिक्कत हो जाती है जब ऐसी प्रॉब्लम बनती है। तो बैटरी कनेक्टर तो यहाँ देख सकते हैं लगा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हम इसके सारे जो हैं एसेसरीज एक तरफ निकाल लेते हैं, कैमरे का ऐसे रखा रहने देंगे लेंस पे, जिससे कि हाथ ना लगे, ठीक है। तो बैटरी वगैरह का तो कनेक्टर यहाँ पे लगा हुआ है, देख सकते हैं हमने हटा दिया। अब देखते हैं हटा के, तो देखिए बिल्कुल टाइट लगा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। बैटरी कनेक्टर तो साफ़ है, बैटरी को एक बार हटा के देखते हैं, बैटरी भी ठीक है देखने में। चलिए इसे हटाते हैं और इसका फ्लक्स चेक कर लेते हैं एक बार, जो फ्लक्स केबल होता है इसके। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं दोस्तों फ्लक्स केबल जो है एक, एक थोड़ी सी जगह से डैमेज है, आप देख सकते हैं। मैं अभी आपको निकाल के दिखाता हूँ इसको। मुझे हल्का सा एक डैमेज लग रहा है इसके अंदर, क्योंकि दोस्तों इसमें क्या होता है, जो चार्जिंग वाला पत्ता है इसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स होते हैं। V data cable plus, data cable minus हुआ, कॉमन हुआ, ग्राउंड हुआ और पाँच वोल्ट का हुआ। तो दोस्तों इसमें से कोई सी भी प्रिंट अगर मिसिंग होंगे तो डिस्प्ले पे एरर शो होने लगता है। वहाँ पे क्या होता है, हमारे प्रोसेसर तक सारी पिनें जो है लॉगिन नहीं हो पाती, जिस वजह से दोस्तों हमारे एरर देने लगता है डिस्प्ले के अंदर, क्योंकि वो रेजिस्टेंस वहाँ पे चेंज हो जाता है। आप देख सकते हैं पत्ता काफ़ी सारा अंदर से मतलब दब सी के कटा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों ये फ्लक्स केबल हमारा मुझे डैमेज लग रहा है, मैं इस फ्लक्स केबल को सबसे पहले रिप्लेस करके देखता हूँ। ये मोबाइल है वीवो वी पंद्रह प्रो, ठीक है ना, वी पंद्रह प्रो। तो मेरे पास ये है फ्लक्स केबल, देख सकते हैं वीवो वी पंद्रह प्रो का ये मेरे पास फ्लक्स केबल आया है। और ये दोस्तों इसके प्राइस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दो सौ से ढाई सौ रुपये के आसपास ये प्राइस होता है। ऑनलाइन थोड़ा सा महंगा मिलता है, और जो आप सर्विस सेंटर पर डलाओगे वहाँ पे और भी ज़्यादा महंगा मिलता है। तो देख सकते हैं बिल्कुल सेम फ्लेक्स केबल है। हम इस फ्लेक्स केबल को यहाँ पे रखेंगे, क्योंकि वो फ्लेक्स केबल मुझे डैमेज लग रहा है, मैंने अभी बिल्कुल नया फ्लेक्स केबल लिया है, आप देख सकते हैं। और अभी हम दोस्तों चार्जिंग चेक करेंगे, क्योंकि दोस्तों चार्जिंग का यही है। और जो इसके सीधे हाथ की तरफ है वो डिस्प्ले का फ्लेक्स केबल। अगर डिस्प्ले में कोई दिक्कत आती है आपको लगता है तो सबसे पहले फ्लेक्स केबल चेंज करके देखना है ना, क्योंकि इसकी जो डिस्प्ले है वो काफ़ी ज़्यादा महंगी है, ठीक है ना। वो सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, जिसे एलईडी डिस्प्ले बोलते हैं, तो वो फिंगरप्रिंट उसके अंदर ही होता है। तो दोस्तों काफ़ी महंगी डिस्प्ले होती है। सर्विस सेंटर पे करीब करीब सात से आठ हज़ार रुपये का चार्ज होता है उसका।
क्योंकि इसमें क्वालिटी एकदम नंबर वन आती है। तो यहाँ पे दोस्तों ये हम लगा के देख लेते हैं अभी। ये इसका जो हमने चार्जिंग पत्ता था वो हटाया था, उसको वापसी लगाते हैं। अभी हमने जो इसमें पहला जो काम किया है, अभी यही काम किया है कि इसका जो पत्ता है वो चेंज करके देखा, हमें लग रहा था डैमेज है, ठीक है ना। जब ऐसी दिक्कत आए ना तो दोस्तों नीचे काम मत करो, पहले आप फ्लेक्स केबल चेक कर लो, क्योंकि इसका जो नीचे का ओरिजिनल जैक होता है ना, लोकल डलने के बाद वो मज़ा नहीं आता, फिर इसमें ओरिजिनल इसका ख़राब जल्दी से होता ही नहीं है, हकीकत बात है ये। दोस्तों फ़ोन इसका ये इसमें जैक ही ऐसा वी पंद्रह प्रो में जो ख़राब ही नहीं होता जल्दी से। चलिए दोस्तों एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे। तो चार्जिंग पे लगाते हैं अभी, तो हमने फ़ोन लगा दिया चार्जिंग पे, और अभी देखेंगे कि सॉल्यूशन होता है नहीं होता है। तो देख सकते हैं दोस्तों चार्जिंग का प्रॉब्लम जो थी वो हमारी सॉल्व हो चुकी है, आप देख सकते हैं, और हमारी चार्जिंग यहाँ पे बहुत अच्छे चल चुकी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा फॉल्ट यहाँ पे क्लियर है। दोस्तों ये छोटा सा फॉल्ट था, दो सौ ढाई सौ रुपये का खर्चा आया और हम तीन सौ चार सौ रुपये मतलब ले लें कस्टमर से और हमारा काम हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपको कुछ नया सीखने को मिला है प्लीज़ एक वीडियो को लाइक कर देना और जो चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना। Thank you.